Hello friends, welcome to Yogita's kitchen. Sorry guys, मैं दो हफ्तों से वीडियो अपलोड नहीं कर पाई क्योंकि मेरे एग्ज़ाम्स चल रहे थे। तो दो हफ्तों के बाद मैं यहाँ आप सभी को फिर से बहुत ही tasty और बहुत ही मज़ेदार recipe के साथ मिलने आई हूँ। तो आज हम बनाएंगे अंडे और हरे मटर का बहुत ही tasty सब्जी और सिर्फ 10 मिनट में। इसे बनाने के लिए सबसे पहले एक कढ़ाई में एक टेबलस्पून तेल डाल लें और इसमें थोड़ा सा करी पत्ता डालकर उसे पका लेना है। तो यहाँ करी पत्ते पक चुके हैं और मैंने यहाँ इस सब्जी को बनाने के लिए दो प्याज और एक टमाटर को काट के रखा है। तो सबसे पहले हम यहाँ प्याज डालकर इसे अच्छे से भून लेंगे। तो मैंने यहाँ प्याज को डाल लिया है। अब इसे हम मीडियम फ्लेम में अच्छे से भून लेंगे और प्याज का कलर थोड़ा सा चेंज होने तक हम इसे भून लेंगे। तो यहाँ कलर चेंज हो चुका है। अब हम इसमें कटा हुआ टमाटर डालकर उसे भी अच्छे से भून लेंगे। मीडियम फ्लेम में ही भूनना है और तेल निकलने तक हमें इसे अच्छे से भून लेना है। टमाटर को आधा भूनने के बाद देखिए टमाटर सॉफ्ट हो चुका है। अब इसमें हम एक इंच अदरक और पाँच लहसुन को कूट कर डाल लेंगे और अब टमाटर में से तेल निकलने तक हम इसे अच्छे से भून लेंगे। तो देखिए यहाँ टमाटर में से तेल निकल गया है। अब इसमें हम आधा स्पून हल्दी पाउडर डाल लेंगे और दो स्पून लाल मिर्च पाउडर डालकर अच्छे से मिला लेंगे। तो मैंने यहाँ डाल लिया है। अब इसे अच्छे से मिला लेना है। तो मैंने यहाँ अच्छे से मिला लिया है। अब इसमें हम 150 ग्राम फ्रेश हरा मटर डाल लेंगे। तो मैंने यहाँ डाल लिया है। अब इसे हमें लो फ्लेम में अच्छे से मिला लेना है। और हाँ, अगर आपके पास फ्रेश मटर नहीं है तो सूखा मटर भी आप यूज़ कर सकते हैं। सिर्फ उसे रात भर भिगो दीजिए और उसे पकाकर बिना पानी के इसमें डाल लीजिए। तो मैंने यहाँ अच्छे से मिला लिया है। अब इसमें हम एक स्पून नमक डालकर अच्छे से मिला लेंगे।
हम यहाँ नमक सिर्फ मटर के लिए डाल रहे हैं, अंडे के लिए हम अलग से डालेंगे।
तो मैंने यहाँ अच्छे से मिला लिया है। अब इसे हमें ढककर पाँच मिनट तक पका लेना है। मटर को एक तरफ पकने देते हैं और दूसरे तरफ हम तीन अंडे को तोड़कर डालकर उसे अच्छे से मिला लेते हैं। तो मैंने यहाँ दो अंडे तोड़ लिए हैं, ये तीसरा अंडा भी तोड़ लिया है। अब इसे एक फोर्क का इस्तेमाल करते हुए हमें अच्छे से मिला लेना है। आप कोई भी चम्मच से इसे अच्छे से मिला लीजिए। तो मैंने यहाँ अच्छे से मिला लिया है और तब तक यहाँ मटर भी अच्छे से पक चुका है। तो ढक्कन निकाल कर इसे अच्छे से मिला लीजिए। तो मिलाने के बाद जो अंडा हमने मिक्स करके रखा था उसे डाल लेना है। डालने के बाद इसमें आधा स्पून नमक डाल लीजिए। नमक डालने के बाद इसे अच्छे से मिला लेना है और मीडियम फ्लेम में ही मिलाना है। और जैसे हम नॉर्मल अंडे का भुजिया बनाते हैं या उसका सब्जी बनाते हैं, उसी तरह हमें यहाँ मिलाकर अच्छे से भुजिया बना लेना है। तो देखिए मैंने यहाँ अच्छे से पका लिया है। अब इसमें हम थोड़ा सा करी पत्ता डालकर अच्छे से मिला लेते हैं। तो बस मिलाने के बाद अंडा और मटर का मसाला तैयार हो गया। तो अब मैं इसे एक कटोरी में परोस लेती हूँ। तो देखिए कितना कलरफुल और कितना yummy लग रहा है।
आप भी इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको बहुत ही पसंद आएगा। और मैं इसे यहाँ फुल्का के साथ परोस रही हूँ। आप चाहें तो रोटी या पूरी के साथ भी परोस सकते हैं। ये सभी के साथ बहुत ही tasty लगता है। तो मैं यहाँ रोटी के साथ आपको देकर दिखाती हूँ। हम्म, देखिए कितना स्वादिष्ट लग रहा है। तो आप भी इस recipe को ज़रूर ट्राई करें। ये सब्ज़ी आपको बहुत ही पसंद आएगा और Yogita's Kitchen को SUBSCRIBE कर लीजिए और पास में बेल आइकन को भी क्लिक कर लीजिए ताकि मेरे सारे वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिल सकें और आप तुरंत देख सकें। धन्यवाद।